Hello students, exercise 7.3 fractions. We will learn about the fractions. Question number 3. Replace ये बॉक्स बना हुआ है in each of the following by the correct number. इस बॉक्स के अंदर हमें फिलअप करना है ताकि ये फ्रैक्शन क्या आएगा इसके अंदर, ये इक्वल हो एक दूसरे के। Two by seven is equal to eight upon ये बॉक्स बना हुआ है, इसके अंदर क्या आएगा ताकि ये दोनों इक्वल हो जाएँ। तो हम क्या करेंगे, इस एट को यहाँ एट जो न्यूमरेटर है ग्रेटर देन टू, ये भी न्यूमरेटर है, तो हम एट को हम डिवाइड करेंगे टू से। टू फोर ज़ा एट, फोर आया। देयरफॉर टू बाय सेवन इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम फोर बाय फोर से, जो डिवाइड करने के बाद आया है क्वोशेंट, इससे हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे फोर बाय फोर से। फोर टू ज़ा एट अपॉन फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। आप देख रहे हैं यहाँ ये एट हमारे पास है, ये बॉक्स है तो बॉक्स के अंदर आएगा twenty eight. This is the answer. Next देखिए इसमें five by eight is equal to ten upon, ये बॉक्स है तो टेन को हम फाइव से डिवाइड करेंगे, टेन डिवाइड बाय फाइव तो फाइव टू ज़ा टेन, तो आता हमारे पास टू। देयरफॉर फ्रैक्शन हमारे पास फाइव अपॉन एट, इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू बाय टू से, जो डिवाइड करने के बाद आया उसी से हम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे। टू फाइव ज़ा टेन, टू एट ज़ा सिक्सटीन। आप देख रहे हैं यहाँ टेन हमारे पास है तो नीचे बॉक्स में आएगा सिक्सटीन। इसमें देखिए न्यूमरेटर को हम डिवाइड करेंगे twenty divide by five, same Dino जो साथ में जो डिनोमिनेटर है उसी से हम उसको डिवाइड करेंगे। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। यहाँ हमें किसको मल्टीप्लाई करना है, जो कंप्लीट फ्रैक्शन है यहाँ three by five, therefore three upon five, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम फोर अपॉन फोर से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। ये न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। आप देख रहे हैं ट्वेंटी हमारे पास ऑलरेडी है तो न्यूमरेटर के स्थान पर आएगा ट्वेल्व। डी पार्ट देखिएगा, इसमें डी को कैसे सॉल्व करेंगे, फिफ्टीन, फिफ्टीन नहीं फोर्टी फाइव डिवाइड बाय फिफ्टीन, तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव थ्री आएगा। तो हम लिखेंगे आगे, हमारे पास जो यहाँ फ्रैक्शन है ये देखना है कि अब यहाँ हम कैसे करेंगे इसको।
यहाँ आप देख रहे हैं जो 45 है ये 60 है, इसको हमें 3 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि जो 15 है ये लेस देन है 45 से। जो लेस देन है उसी के नीचे जो बॉक्स है हमें वो ज्ञात करना। अब तक आप देखिए थ्री अपॉन फाइव है तो 5 से हमने 20 को हमने क्या किया है, डिवाइड किया है, तो 20 जो है ग्रेटर है 5 से, तो इसका न्यूमरेटर निकालना था, तो यहाँ हम डिवाइड ही करेंगे आगे। देयरफॉर 45 अपॉन 60, इसको डिवाइड करेंगे हम थ्री अपॉन थ्री से, इस 3 से, तो 3 से हम 45 को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास 15, ये जो है हमारे पास यहाँ। अब 3 से हम 60 को डिवाइड करेंगे, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री जीरो जीरो, तो क्या आया फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी, ये 15 है तो यहाँ आएगा बॉक्स के अंदर 20। अब देखिए इसका ई पार्ट, यहाँ 24 को हम पहले डिवाइड करेंगे, 24 डिवाइड बाय 4, 4 सिक्स जा 24, देयरफॉर 18 अपॉन 24, इसको हम डिवाइड करेंगे 6 से, 6 अपॉन 6 से, तो 6 से हम 18 को डिवाइड करेंगे 3 आएगा, 6 से 24 को डिवाइड करेंगे 4 आएगा। आप देख रहे हैं यहाँ 4 तो हमारे पास है, तो न्यूमरेटर क्या लिखेंगे हम यहाँ 3। ये ध्यान रखना है कि जिस संख्या से हम डिवाइड कर रहे हैं यदि उसी का न्यूमरेटर निकालना है तो बाद में भी हम डिवाइड करेंगे। ऊपर हम जिस संख्या से भाग दे रहे थे, यहाँ हमने 2 से इसको डिवाइड करा तो 2 का डिनोमिनेटर नहीं निकालना था हमने, जिसको हम भाग कर रहे हैं उसका डिनोमिनेटर निकालना था। तो ऐसी स्थिति में हम मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ जिस संख्या से हम डिवाइड कर रहे हैं उसी का, ये 4 से हम डिवाइड कर रहे हैं उसी का न्यूमरेटर निकालना है तो भाग करेंगे। तो आपके समझ में यह आ गया होगा। तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। Question number 4, find the equivalent fraction of three by five having denominator है यहाँ 20, तो हम लिखेंगे यहाँ three upon five is equal to, ऐसा हमें इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर क्या होगा, 20 होगा। तो आप यहाँ देख रहे हैं कैसे निकलेगा। यहाँ क्या करेंगे हम 20 को डिवाइड करेंगे 5 से, तो कितना आएगा 4। Therefore three by five multiply four by four, three four ज़ा ट्वेल्व, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो 20 हमारे पास है, तो हम क्या निकालेंगे यहाँ 12, ये हमारा आंसर आएगा। अब देखिए यहाँ न्यूमरेटर है 9, तो देयरफॉर पहले तो जो फ्रैक्शन ऊपर दिया हुआ है वो लिखेंगे three by five is equal to, इसका, इसका इक्विवेलेंट निकालना है जिसका न्यूमरेटर 9 दिया हुआ है। अब ये हमें यहाँ ये जो बॉक्स, यहाँ भी हमने बॉक्स बना दिया है ताकि आपको ध्यान रहे।
कि हमें क्या फाइंड आउट करना है इस प्रकार से। तो आप यहाँ देख रहे हैं तो नाइन को आप थ्री से क्या करेंगे पहले? Divide nine divide by three क्या आएगा? Three. Therefore three upon five को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसका ये ज़्यादा है नाइन तो मल्टीप्लाई करने से आएगा। तो थ्री बाय फाइव को इस थ्री बाय थ्री से क्या करेंगे हम? मल्टीप्लाई। थ्री थ्री जा नाइन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। आप देख रहे हैं यहाँ नाइन हमारे पास है, फिफ्टीन लिखेंगे यहाँ इस प्रकार से। अब देखिए डिनोमिनेटर है थर्टी, तो पहले जो फ्रैक्शन है three upon five is equal to denominator thirty. हम सीधे भी आंसर निकालते हैं, फाइव को यदि हम सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टी आएगा। तो इसी प्रकार थ्री को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा एटीन। सिक्स कैसे आया, वही सिक्स हम इधर आपको यहाँ दिखा रहे हैं कि थर्टी को हमने फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव सिक्स जा थर्टी। अब इसी सिक्स से हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इस फ्रैक्शन को। सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी ऑलरेडी है। अब यहाँ देखिए न्यूमरेटर है ट्वेंटी, तो देयरफॉर जो फ्रैक्शन है हमारे पास three upon five is equal to numerator ऊपर लिखेंगे हम ट्वेंटी अपॉन नीचे यहाँ बॉक्स है, ये न्यूमरेटर ट्वेंटी नहीं ट्वेंटी सेवन है। तो अब देखिए यहाँ हम ट्वेंटी सेवन को डिवाइड करेंगे थ्री से, थ्री नाइन जाएगा। अब थ्री बाय फाइव इसको मल्टीप्लाई करेंगे नाइन अपॉन नाइन से, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो यहाँ हमारे पास आएगा फोर्टी फाइव। तो इक्विवेलेंट, इसके इक्विवेलेंट ये हो गया, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यही आएगा। आप देख रहे हैं, आप देखिए question number five, find the equivalent fraction of thirty six upon forty eight with, अब इसका इक्विवेलेंट निकालना है हमें, तो देयरफॉर क्या होगा, thirty six upon forty eight is equal to numerator है नाइन, तो यहाँ क्या आएगा हमारे पास जो आंसर है, आप देख रहे हैं यहाँ नाइन से थर्टी सिक्स को यदि हम डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा हमारे पास, फोर आएगा। तो हम फोर से पूरी फ्रैक्शन को ही डिवाइड करेंगे, thirty six upon forty eight इसको डिवाइड करेंगे फोर अपॉन फोर से, फोर से थर्टी सिक्स को डिवाइड करेंगे फोर नाइन जा, फोर से करेंगे फोर वन जा, फोर टू जा एट, तो नाइन अपॉन ट्वेल्व। तो ये जो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है वो नाइन अपॉन ट्वेल्व आएगा। अब देखिए डिनोमिनेटर है फोर, पहले हम फ्रैक्शन लिखेंगे thirty six upon forty eight is equal to denominator है यहाँ पर हमारे पास फोर, तो हम फोर्टी एट को पहले डिवाइड करेंगे फोर से, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। अब इस ट्वेल्व से हम दोनों को ही डिवाइड करेंगे, thirty six upon forty eight इसको डिवाइड करेंगे ट्वेल्व अपॉन ट्वेल्व से, तो ट्वेल्व थ्री ज़ा और ट्वेल्व फोर ज़ा, थ्री बाय फोर, तो नीचे तो फोर है हमारे पास, यहाँ क्या आएगा थ्री। तो ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो है thirty six upon forty eight का इक्विवेलेंट आएगा थ्री अपॉन फोर। अब देखिए आप question number six, check whether the given fractions are equivalent. क्या ये इक्विवेलेंट है या नहीं है, ये हमें इसमें चेक करना है। कैसे चेक करेंगे देखिए, five by nine comma thirty upon fifty four. आप इसको डिवाइड कर सकते हैं हम सिक्स से, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। ग्रेटर से ग्रेटर आपको नंबर्स ज्ञात करना है जिससे हम इसको डिवाइड करें, तो ये सिंप्लीफाई हमें इसको करना है। तो हम लिखेंगे फाइव बाय नाइन कॉमा, इसको सिंप्लीफाई किया फाइव बाय नाइन, यदि ये फिर सिंप्लीफाई होता है तो फिर करेंगे, तो दियर फोर ये दोनों आप देख रहे हैं इक्वल है, therefore five by nine comma thirty upon fifty four are equivalent fraction. अब देखिए इसका B part, three upon ten comma twelve upon fifty, इसको हम डिवाइड करेंगे, ये टू से डिवाइड होगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू से करेंगे ट्वेंटी फाइव, आगे लिखेंगे हम three upon ten comma six upon twenty five. अब सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव और सिंप्लीफाई नहीं होता, किसी भी संख्या से डिवाइड नहीं होता। आप यहाँ देख रहे हैं थ्री बाय टेन और सिक्स बाय ट्वेंटी फाइव, ये दोनों इक्वल नहीं है। आप चाहें तो इनका एलसीएम निकाल के भी आगे हम कर सकते हैं। आगे देखिए टेन और ट्वेंटी फाइव का जो एलसीएम होगा वो होगा फिफ्टी। अब फिफ्टी को टेन से डिवाइड करेंगे फाइव टाइम्स, फाइव से थ्री को करेंगे फिफ्टीन, कॉमा ट्वेंटी फाइव से इसको डिवाइड करेंगे टू, टू से सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व। आप देख रहे हैं इनके डिनोमिनेटर सेम हो गए, न्यूमरेटर डिफरेंट है। Therefore three upon ten comma twelve upon fifty are not equivalent fractions. ये इक्विवेलेंट Fractions नहीं है, यानी इक्वल फ्रैक्शन ये नहीं है। अब देखिए इसका C part, seven upon thirteen, five upon eleven, ये देखो सिंप्लीफाई भी नहीं होते, तो ऐसी स्थिति में हम इनका एलसीएम निकाल के भी हम कर सकते हैं और सीधे भी लिख सकते हैं कि ये इक्विवेलेंट नहीं है, लेकिन हम इनके एलसीएम निकालेंगे तो आएगा 143। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो 143। 13 से इसको डिवाइड करेंगे 11 टाइम, 11 से 7 को मल्टीप्लाई करेंगे 77, कॉमा इलेवन से इसको डिवाइड करेंगे थर्टीन टाइम, थर्टीन से फाइव को करेंगे सिक्सटी फाइव। आप यहाँ देख रहे हैं ये दोनों इक्वल नहीं है, therefore seven upon thirteen comma five upon eleven are not equivalent fractions. ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं है। अब देखिए question number seven, reduce the following fractions to simplest form. Reduce का मतलब इसको सिंप्लीफाई करना है, तो forty eight upon sixty divide numerator and denominator by, हम दोनों को किससे हम डिवाइड करेंगे कि ये दोनों से ऐसी संख्या ढूंढेंगे जो दोनों से डिवाइड हो जाए, तो वो संख्या हमारे पास है ट्वेल्व। देयरफॉर ट्वेल्व से हम इसको करेंगे, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। तो इसका हमारे पास जो रिड्यूस करने के बाद, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करने के बाद आया फोर अपॉन फाइव, ये आंसर होगा। अब one hundred fifty upon sixty, तो divide numerator and denominator by, इन दोनों को हम किससे डिवाइड कर सकते हैं, एक तो हम टेन से करेंगे तो टेन से करने के बाद फिफ्टीन अपॉन सिक्स आएगा, फिफ्टीन अपॉन सिक्स आएगा, फिर ये थ्री से भी होगा तो हम इसको थर्टी से करते हैं। देखो टेन से करेंगे तो फिफ्टीन और सिक्स आएगा नीचे, अब सिक्स को भी थ्री से होता है और फिफ्टीन भी थ्री से होता है, तो टेन और थ्री, टेन मल्टीप्लाई थ्री थर्टी, तो थर्टी से हम इसको डिवाइड करेंगे तो देखिए थर्टी से कितना, थर्टी फाइव जा, आप जीरो से जीरो को काट लीजिए चाहे, तो थर्टी फाइव जा वन हंड्रेड फिफ्टी, थर्टी टू जा सिक्सटी, तो हमारा आंसर आया फाइव बाय टू। यदि हम टेन से डिवाइड करते हैं तो जीरो से जीरो कट जाएगा, फिर थ्री से करेंगे तो दो बार करने के बजाय हमने एक ही बार थर्टी से इसको डिवाइड कर दिया, तो ये रिड्यूस होने के बाद आया फाइव अपॉन टू। ये दो बार भी कर सकते हैं हम यहाँ पे, हो गया कंप्लीट। अब देखिए C part, divide numerator and denominator by, इन दोनों को हम किससे गुणा, किससे हम इन दोनों को डिवाइड करें, तो देखते हैं इन दोनों में ये ट्वेल्व से डिवाइड होता है, डिवाइड बाय ट्वेल्व, तो ट्वेल्व से होगा ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी एट, ट्वेल्व से ये डिवाइड, तो ये आपका जो है ट्वेल्व से डिवाइड नहीं होता, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स आता है, तो ये होगा आपका फोर्टीन से, तो हम यहाँ लिखेंगे डिवाइड बाय फोर्टीन, तो फोर्टीन सिक्स जा आएगा, फोर्टीन सिक्स जा एट्टी फोर, फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट, तो हमारा आंसर आएगा यहाँ सिक्स अपॉन सेवन। अब देखिए question number eight, Ramesh had pencils, Ramesh के पास पेंसिल है twenty, Ramesh used pencil ten, use किए हैं टेन पेंसिल, तो फ्रैक्शन ऑफ यूज्ड पेंसिल क्या आएगा, यूज किए हैं टेन, टोटल है ट्वेंटी। तो आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, जीरो से जीरो को कट जाएगा तो आएगा one by two. Sheila had pencil fifty, Sheila used pencil twenty five, तो इसका फ्रैक्शन आएगा ट्वेंटी फाइव यूज्ड पेंसिल का अपॉन फिफ्टी। आप यहाँ ट्वेंटी फाइव से सिंप्लीफाई कीजिए, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, वन अपॉन टू। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर each has used up an equal fraction of their pencil, दोनों ने इक्वल फ्रैक्शन यूज किए हैं, one by two, one by two. अब आइए क्वेश्चन नंबर नाइन, इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, मैच द इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। तो इसके लेफ्ट साइड में भी हैं, राइट साइड में भी हैं, तो पहले हमें इन दोनों को सिंप्लीफाई करना है। तो सिंप्लीफाई करने के बाद ही हम इस मैच द कॉलम को हम कंप्लीट कर पाएंगे। तो देखिए कैसे इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ध्यान से देखिएगा। 250 जीरो से जीरो, फाइव से काट, इसको डिवाइड कीजिए, फाइव फाइव जा फाइव एट जा, तो ये आया हमारे पास फाइव बाय एट। इसको देखिए जीरो से जीरो, टू से करेंगे टू नाइन जा टू टेन जा, तो ये आया आपके पास नाइन बाय टेन। इसको कैसे डिवाइड करेंगे देखिए, जीरो से जीरो, ये आपका थर्टी थ्री से होगा, थर्टी थ्री टू जा थर्टी थ्री थ्री जा नाइन्टी नाइन, तो ये आंसर आया आपका टू बाई थ्री। आगे देखिएगा कि जीरो से जीरो, एट्टीन वन जा एट्टीन, एट्टीन टू जा, यह आएगा वन बाई टू। यहाँ देखिए जीरो से जीरो, ये इलेवन से डिवाइड होगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, ये आया टू बाई फाइव। अब हमें मैच द कॉलम ये इक्वल करना है, देखिए कैसे होगा। आप देख रहे हैं यहाँ फाइव बाई एट है, तो राइट साइड में फाइव बाई एट कहाँ है, डी पर है, तो इसका जो फ्रैक्शन होगा, इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका डी। तो आंसर हम यहाँ लिख रहे हैं डी फाइव बाई एट, हम ऐसे क्रॉस करके इनको मैच नहीं कर रहे हैं, उसका आंसर उसके सामने लिख रहे हैं। फिर है नाइन बाई टेन, इधर देखिए नाइन बाई टेन कहाँ है, ई पर है, तो ई है तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा ई और नाइन बाई टेन। आप देख रहे हैं यहाँ ये मैच कर रहे हैं अब। फिर है टू बाई थ्री, टू बाय थ्री देखिए कहाँ पर है, टू बाय थ्री ये ऊपर देखिए टू बाय थ्री ए पर है, तो इसका आंसर आएगा ए टू बाय थ्री। अब देखिए one by two, one by two कहाँ है, यहाँ पे सी पर है, तो आंसर लिखेंगे सी वन बाय टू, ये मैच हो गया। वी में आया टू बाय फाइव, अब टू बाय फाइव देखिए कहाँ है, यहाँ बी पर है, तो इसका आंसर लिखेंगे और हम बी पर है तो इसका आंसर लिखेंगे हम answer B two by five. तो इस प्रकार से ये मैच द इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हमने मैच कर दिए। फर्स्ट का डी के साथ होगा, सेकंड का ई के साथ होगा, थर्ड का ए के साथ, फोर्थ का सी के साथ और फिफ्थ का बी के साथ। तो ये नाइन क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं इस एक्सरसाइज के। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.